जब भी हम प्रत रहते हैं तो अकसर शाम होते होते इतने ठक जाते हैं कि भूख बहुत जोरों से लग जाती है और ऐसा कुछ बन जाए जो कि सिर्फ 10-15 मिनट में बन जाए और खा के उसे पेट भर जाए और हम अपनी भूख को शांत कर पाएं तो आज मैं एक ऐसा ही वीडियो लेकर आई हूँ आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ समा के चावल के खिले-खिले को लाओ जो कि बहुत लाजवाब लगते हैं सिर्फ 10 मिनट में बन जाते हैं और आपकी भूख को ये पटा-पट शांत करने वाले हैं तो आए देख ले ने लिए हैं समग के चावल आधा कप और ये ब्रत में खुआ UM जाते हैं बहुत लोगी को कंफ्यूजन होता है कि क्या होता है चोटे-चोडे दाने वाले चावल होते जिसे शुक्षवी व्रत में ही खाया जाता है तो आधा कप मैंने ले लिया है, 100 ग्राम की करीब हो गाई है, तो इसे हम सबसे पहले अच्छे से बिन लेंगे, इसके अंदर कोई कंकड वग्यरा ना हो, और इसे फिर हम दो बार अच्छे से पानी से धो लेंगे, तो यहां पर मैंने इसमें पानी डाल दिया है, इसे मैं मसल मसल के इस तरह से दो बार धोलूंगी अच्छे से, और यहां पर हमें इसे कोई सोप करने की जरुवत नहीं है, हम इसे डारेक्ट बनाएंगे, तो यहां पर मैंने दो बार इन चावलों को धो लिया है, अब इसे छोड़ देते हैं, चलते हैं गैस की तरफ, गैस पर मैंने पैन रखा है, आप इसकी जगए कड़ाई का भी इस्तमाल कर सकते हैं, एक टेबल स्पून मैंने इसमें देसी घी डाल दिया है, अब जो भी और या घी यूज करते हों, व्रत में वो यूज कर सकते हैं, वन पोर्थ कप मैंने या पे कच्छी मूंफली डाल दी है, और इसे हमें चार से पाच मिनट लो फ्लेम पे भूनना है, जिसे कि मूंफली जो है वो बहुत अच्छे से पक जाएगी, कैसे पता चलेगा, इसकी जो छिलके का कलर है, वो चेंज हो जाएगा, तो हमें पता लग जाएगा कि मूंफली भून चुकी है, यहाँ पर आप देख सकते ह जिसमें और घी डाल रही हूँ, घी जैसे गरम हो जाए, हाफ टी स्पून जीरा अड़ कर देंगे, अब बहुत लोग जीरा नहीं खाते हैं, जो नहीं खाते हैं, इन में से जो भी चीज आप नहीं खाते हैं, वो स्किप कर सकते हैं, मैं यहाँ पर जो हमारे यहाँ खाते ह तो मैंने यहां पर हाफटी स्पुन जीरा एड़ किया है इसे हम हल्का सा फ्राइ कर लेंगे अब मैं इसमें चार से पांच हरी मिश डाल दे हूं जुसमें मैंने दो से तीन हरी मिश को बारिक कट लिया है और दो को साबुत काटा है बीच में से तो यह देखने में अच्छी लगती है इसे हल्का सा फ्राइ कर लेंगे अब हमारे यहां पर टमाटर खाया जाता है इसलिए मैं टमाटर यूज कर रही हूं जो लोग टमाटर नहीं खाते हैं उसे स्किप कर सकते हैं टमाटर ना डाली तो टमाटर को भी हम यहां पर अच्छे से पका लेंगे धीमी आज तो टमाटर को भी मैंने भून लिया है अब मैं इसके अंदर एड़ करें हूँ सेंधा नमक जिसे व्रत में खाया जाता है तो टेस्क के अकॉर्डिंग साथी हाफ टीस्पून काली मिच का पाउडर एड़ कर रही हूँ और इसे भी हम साथ में ही पका लेंगे तो जादा टाइम नहीं लगता इस रेस्पी को बनाने में तो जब भी मैं वरत रखती हूँ और ठकी होती हूँ तो ऐसा लगता है कि कुछ ऐसा बन जाए जो फटा-फट बने और साथी मेरी भूग भी बहुत जल्दी मिच जाए तो मैं इन ही पुलाव को बनाती हूँ तो यहां पे मैंने 1 आलू ले लिया है कच्चा आलू है इस एसे मैंने छोटे-छोटे में कट कर लिया है जादा बड़े mentor क्रेंगे तो गच्चे रह जाएंगे पकने पाएंगे तो इसलिए पहला दी आ Schwam इन्हें भी हम हलका सा फ्राई कर लेंगे इन टमाटर और हरिमेज के साथ तो यहां पे मैंने एक मिनिट लिए इसे भी फ्राई कर लिया है इसे बहुत यचा टेस्ट आएगा अब मैं इसमें दो कप पानी डाल रही हूँ आधा कप मैंने चावल लिया था उसके लिए मैं यहां पे चार गुना पानी डाल रहे हूँ यानि कि दो कप पानी का इस्तमाल करेंगे क्योंकि यह जो चावल है बहुत जादा पानी को अब्सॉब करते हैं तो चार गुना पानी आपको इसमें अड़ करना है तो यहाँ पे दो कप पानी मैंने अड़ कर दिया है अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे हमें कवर करके पकाना है पांच मिनट के लिए जब तक इसमें उबालना आ जाए इसमें देखे उबाला आ चुका है 5 मिट मुश्किल से लगे होंगे 5 मिट भी नहीं लगते हैं अब इसके अंदर हम ये चावल एड़ कर देंगे तो यहां पर मैंने सारे समा के चावल इसमें आड़ कर दी हैं जो मुंपली फ्राइ करके रखे थी वो भी इसमें आड़ कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे अब मैं इसे कवर करके रख दूँगी और इसे तब तक पकाना है जब तक कि इस तरह से पानी थोड़ा सूख न जाए उसमें आप देख सकते हैं बहुत कम पानी बचा है अब मैं क्या करूँगी इसे फिर से ढख दूँगे और इसे लो फ्लेम पे पकाऊंगी तो 3-4 मिनिट में ही इसका जो पानी है वो सूख जाएगा अब गैस बंद कर देंगे चावल चेक करते हैं तो अल्मोस्स पक चुके हैं हलकी फुलकी कसर होगी तो वो भी पक जाएगी इसे ढख कर छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए तो यहां पे चावल चेक करते हैं पांच मिनिट बाद तो पांच मिनिट बाद जो चावल है बहुत अच्छे से पक चुके हैं अब मुझे इसको चेक करने की भी ज़रूरत नहीं है अब मैं इसे आपको निकाल के दिखाते हूं एक तम खिले-खिले एक एक दाना अलग-अलग इस तरह से यह चावल बनते हैं बहुत लाजवाब लगते हैं और देखा कितनी जल्दी यह तैयार हो जाते हैं बहुत इजी रेसिपी है यह देखे बिल्कुल खिले-खिले चावल अभी गरम है भाप में आपको नजर नहीं आ रहा होगा अभी मैं इसे दिखाऊंगी आपको कि किस तरह से एक-एक दाना नजर आएगा तो यहां पर मैंने इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है और इसे मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी अब मैं आपको दिखाती हूँ कितने बढ़िया चावल बने हैं अब यहां पर स्क्रीन पर आपको भाप नजर आ रही है इसलिए इतना क्लियर नहीं हो रहा है तो यहां पर आप देख सकते एक-एक दाना आपको इन चावलों में नजर आ रहा है कितने पढ़िया कलरफुल पुलाव लग रहे हैं वरत में जटपड बनाईए अपने भूग को शान्त करिए जब भी आपका मननाओ कि यार थके हुए हैं नहीं कुछ मन कर रहा है बनाने का ऐसा कुछ हो कि जटपड बन जाए खाने में भी टेस्टी हो तो आप इन समा के चावल के पुलाव की रेस्पी को जरूर ट्राइ करें और मुझे लिख के बताए आपको यह रेस्पी कैसी लगी वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजीगा क्योंकि बहुत महनत लगती है एक एक वीडियो को शूट करने में और इसे बनाने में तो आपका जो एक एक लाइक है बहुत सब्सक्राइब करता इस तरह के और अच्छी वीडियो लाने के लिए तो वीडियो अच्छा लगे लाइक करें कॉमेंट करें दूसरों के साथ शेयर करें चैनल पर पहली बाए आए है तो सब्सक्राइब करना बिलकुल मत खुलिएगा